Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों China के लाख कोशिशों के बावजूद भी भारत को मिल गया है Bangladesh का दो सबसे बड़ा और इंपॉर्टेंट पोर्ट। ये आप खबर देख सकते हैं, Bangladesh gives India permanent access to Chattogram and Mongla port. ध्यान रखिएगा जो चट्टोग्राम है बेसिकली चटगांव आपने सुना होगा, उसी के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो चट्टोग्राम सबसे बड़ा पोर्ट है, उसका भी एक्सेस भारत को मिला है। तो एक बहुत बड़ी खबर है भारत के लिए, क्यों इंपॉर्टेंट है, क्या हुआ, क्या इसमें कोई डिले हुआ है, ये सारी चीजें मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा अगर आप UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके लिए ये वाला जो बैच है फिफ्थ ऑफ मार्च से स्टार्ट हो रहा है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके अंदर प्रीलिम्स से लेकर Interview तक की पूरी तैयारी आपको कराई जाएगी। और खास बात यह है कि अगर आप प्रीलिम्स 2024 का क्रैक कर लेते हैं तो फ्री ऑफ कॉस्ट में आप मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम ले सकते हैं, जो ऑफलाइन प्रिपरेशन होता है मेंस का वो आप ले पाएंगे। तो हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करिए कोड अंकित लाइव ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। और इसके अलावा ईपीएफओ का क्रैश कोर्स हो गया, 2025 की अगर आप तैयारी कर रहे हो या फिर आरबीआई ग्रेड बी है, जो भी आपको लेना है just use the code Ankit live to get maximum discount. और इसके साथ साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या। देखिए एक बहुत ही लैंडमार्क डिसीजन है, Bangladesh ने भारत को दिया है दो पोर्ट। मैं आपको दिखाता हूं सबसे पहले, ये जैसा कि आप मैप देख सकते हो, यहां पर ये आपको मिलेगा Bangladesh का ये पूरा बॉर्डर, काफी बड़ा बॉर्डर है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं भारत और Bangladesh के बीच में जो बॉर्डर है वो वर्ल्ड का फिफ्थ लार्जेस्ट है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि काफी ज्यादा घुमावदार आपको ये पूरा देखने को मिल रहा होगा। तो यहां पर Bangladesh में आप देखोगे, और यहां से अगर हम शुरुआत करें, कोलकाता पोर्ट काफी नजदीक है बे ऑफ बंगाल में, तो इसी के जस्ट नजदीक यहां पर है, इस पोर्ट को कहा जाता है mongla port. और यहां पर और आगे जाएंगे आप इस साइड, जो Bangladesh का साउथ ईस्ट साइड है, यहां पर मिलेगा Chittagong port. ये चटोगांग वही है, चटगांव जो पोर्ट हम कहते हैं वही है आपका Chittagong port, ठीक है। तो ये दोनों पोर्ट में भारत को एक्सेस मिल गया, मतलब कि अगर मान लो भारत कोई भी गुड्स अपना भेजना चाहता है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में, तो काफी आसानी से इन पोर्ट्स का इस्तेमाल करके हम नॉर्थ ईस्ट रीजन में जो गुड्स हैं उसको भेज पाएंगे, जिसकी वजह से टाइम बचेगा, सहूलियत होगी और जो रीजनल connectivity है होती है पूरे बे ऑफ बंगाल में वो भी बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा। अब यहां पर क्या हुआ था कि इसको लेकर अभी रिसेंटली जो नेशनल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है Bangladesh का, उन्होंने परमानेंट ट्रांजिट ऑर्डर इशू किया, जिसके तहत यह बोला गया कि जो भी 2018 में हमारा agreement हुआ था भारत के साथ, उसके तहत ये दोनों पोर्ट भारत को हम एक्सेस करने के लिए दे रहे हैं। अब क्वेश्चन यह है कि 2018 में क्या हुआ था। देखो दोनों देशों ने, भारत और Bangladesh ने 2018 में, अक्टूबर 2018 में agreement on the use of Chattogram and Mongla port for movement of goods to and from India, इसको यहां पर साइन किया था। और यहां पर जो भी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स है उसको कहा कि हम एक साल के अंदर इसको फाइनलाइज कर देंगे, मतलब 2019 से ये स्टार्ट हो जाना था।
लेकिन क्या होता है कि Bangladesh के अंदर कई सारे जो प्रोसीजर्स होते हैं, देखिए आप समझने की जरूरत है कि अगर हम कोई भी गुड्स भेजते हैं यहाँ से Bangladesh और फिर वहां से भारत भेजा जाएगा तो इतना आसान नहीं होता। यहाँ पर बहुत सारे रिक्वायरमेंट्स होते हैं, कस्टम चेक होगा, यहाँ पर जो भी प्रोसीजर्स हैं, लॉजिस्टिक्स हैं, वो सारी चीज़ें फॉलो करनी थी। लेकिन वो सारी चीज़ें Bangladesh शायद फुलफिल नहीं कर पाया। फिर उसके बाद 2020 में कोविड का इंपैक्ट आ गया तो चीज़ें वैसे ही नहीं बढ़ पाई। लेकिन एक फ़ायदा हुआ था कोविड क्राइसिस की वजह से, क्योंकि हम ये वाला जो एक्सेस है पोर्ट का नहीं ले पा रहे थे, तो हमने यहाँ पर जो बहुत लंबे समय से रेलवे लाइन जो था, लंबे समय से ठप पड़ा हुआ था दोनों देश के बीच में, उसका हमने इस्तेमाल किया और कई सारे जो गुड्स हैं उसको हमने रेलवे लाइन के माध्यम से वहां पर पहुंचाने की कोशिश की। अब पिछले एक साल से आप देखोगे तो दोनों देश के बीच में जो पूरा ट्रांसशिपमेंट ऑफ कार्गो है चट्टोग्राम और मोंगला mongla port से, उसका हमने जितना भी ट्रायल रन करना था कर लिया था। सबसे पहला जो ट्रायल रन है मैं आपको बताऊं, जो जुलाई 2020 में हुआ था, जिसके तहत आयरन रॉड्स और पल्सेज वो हमने हल्दिया पोर्ट, जो कि कोलकाता में आपको मिलेगा, यहां पर आप देख सकते हो, यहीं इसी के नजदीक हल्दिया पोर्ट है, वहां से हमने भेजा चट, Chittagong port, ठीक है, आयरन रॉड्स और जो पल्सेज हैं, और फिर वहां से जितना सामान है वो हमने भेज दिया त्रिपुरा के अंदर यहां पर, ठीक है। तो इस तरह से हमने यहां पर 2020 में पहली बार इसका ट्रायल रन किया था और पिछले एक साल से यहां पर जो भी प्रॉब्लम्स हो रही थी, क्योंकि जब तक ट्रायल रन नहीं करेंगे पता नहीं चलेगा कि क्या मुसीबत आ रही है, क्या प्रॉब्लम आ रही है, कस्टम में क्या दिक्कत आ रहा है, क्योंकि बहुत सारे प्रोसीजर्स फॉलो करने होते हैं। तो फाइनली अब वो सारी चीजें जब कंप्लीट हो गई तो Bangladesh ने ये जो दोनों पोर्ट का एक्सेस है वो भारत को दे दिया है। अब देखिए इन दोनों पोर्ट्स के बारे में मैं आपको बताऊं, सबसे पहला जो Chittagong port है ये Bangladesh का प्राइमरी सी पोर्ट है और ये पोर्ट ध्यान रखिएगा ये बेसिकली सिचुएटेड है अलोंग दी कर्नाफुली रिवर। देखिए आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है ये कि Chittagong port के पास कौन सा रिवर देखने को मिलता है, तो ये रिवर का ध्यान रखना है आपको, ये है आपका कर्नाफुली रिवर। और ईस्ट टू वेस्ट और वेस्ट टू ईस्ट जो आपको अरेंज करने को आ सकता है कि कौन सा पोर्ट कहां पर है, mongla port कहां पर है, तो ये सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं, ध्यान रखना है आपको। और Chittagong port में आपको बता दूं, Bangladesh का जितना भी फॉरेन trade होता है उसका 90% trade इसी Chittagong port से होता है, तो सबसे लार्जेस्ट पोर्ट है ये Bangladesh का। और जहां तक mongla port की बात है, ये आप देख सकते हो, ये भी आपका सेकेंड लार्जेस्ट पोर्ट है Bangladesh का। और दोनों ही पोर्ट भारत को एक्सेस मिलना ये एक अपने आप में बड़ी बात है। फिर इसके साथ साथ एक और जो बड़ा फायदा है आपको पता ही है, चिकन स्नैक जो प्रॉब्लम है, हम सब जानते हैं कि यहाँ पर जो सिलीगुड़ी कॉरिडोर है इसके माध्यम से जो भी गुड्स अगर हमें पहुंचाना होता है नॉर्थ ईस्ट में, बहुत एक लंबा रास्ता लेना होता है यहाँ पर और बहुत ही बड़ा यहाँ पर खतरा बन सकता है। यूजुअली आपने कई बार सुना होगा डोकलाम प्लेट्यू के बारे में जो विवाद चल रहा है, वहां से जो China है इसका एडवांटेज ले सकता है। तो कहीं ना कहीं वो वो एक ऑल्टरनेटिव रूट हम यहाँ पर देख सकें, इसके लिए कहीं ना कहीं ये जो पोर्ट्स हैं Bangladesh का उसको हमें फ़ायदा मिलेगा। और इसी की वजह से China बहुत कोशिश किया इसको रोकने के लिए ताकि भारत को इसका एक्सेस ना मिले। लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं, पिछले महीने के आखिरी वीक में ही जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब, वो Bangladesh गए थे और तभी जाकर ये निर्णय आया Bangladesh की तरफ से ये दोनों पोर्ट्स का एक्सेस भारत को दिया जाएगा। और फाइनली इसी की वजह से क्या है कि लगभग आठ रूट्स जो हैं वो आपके आइडेंटिफाई कर लिए गए हैं। मतलब चटोग्राम या mongla port पर अगर कोई भी भारत का सामान पहुंचेगा वहां से हम उसको अगरतला ले जा सकते हैं। फिर इसके अलावा यहाँ पर हम इसको दौकी रिवर, दौकी बेसिकली मेघालय जो है वहां पर आपको देखने को मिलता है, वहां से हम चीज़ों को ले जा सकते हैं। तो लगभग टोटल आठ जो रूट्स हैं, जो रास्ता है वो आइडेंटिफाई किया गया है। इन सभी के नाम आप चाहो तो यहाँ पर देख सकते हो। और उसी के हिसाब से जैसे कि सामान यहाँ तक पहुंचेगा, अगर नॉर्थ ईस्ट से कोई सामान जाना है वापस भारत में तो वो भी इन्हीं पोर्ट्स के माध्यम से हम भेज सकते हैं। आ रहा है समझ में? क्योंकि नॉर्थ ईस्ट अगर आप देखोगे तो उसका एक्सेस सी में नहीं है। अगर उसका सी के एक्सेस होता तो, तो हम बहुत आसानी से भेज पाते हैं। क्योंकि यहाँ पर सी का एक्सेस नहीं है तो हमें Bangladesh पर सामान भेजना होगा और फिर, फिर वहां से रिवर के माध्यम से, रोड के माध्यम से, रेल के माध्यम से हम उसको नॉर्थ ईस्ट रीजन में भेज सकते हैं। अब इन सारे चीज़ों को ऑपरेट करने के लिए जो भारत के ऑपरेटर्स होंगे, मतलब भारत से जो भी सामान भेजा जाएगा, भारत के जो बिजनेसमैन होंगे उनको लाइसेंस लेना पड़ेगा Bangladesh से। और ये लाइसेंस का जो पूरा टर्म होगा वो पाँच साल का होगा। और बेसिकली ये बोला गया है कि कोई भी भारत का सामान Bangladesh के पोर्ट पर एक हफ्ते से ज़्यादा नहीं रुक सकता। मतलब कोई भी भारत से सामान आया Bangladesh के पोर्ट पर, फिर उसको तुरंत वहां से रवाना करना है नॉर्थ ईस्ट की तरफ, ये कंडीशंस रखा गया है। फिर इसमें यह भी बोला गया है कि Bangladesh के अंदर जो भी सामान रिस्ट्रिक्टेड हैं, प्रोहिबिटेड हैं कि उसका एक्सपोर्ट इंपोर्ट नहीं किया जा सकता, तो वो भारत नहीं भेज सकता है। फिर यहाँ पर भारत को कई सारे फीस देने होंगे, जैसे आप देख सकते हो थर्टी टका पर टन, टका वहाँ की करेंसी है। और इसके अलावा सिक्योरिटी फी देना होगा हंड्रेड टका पर टन, एडमिनिस्ट्रेटिव चार्ज देना होगा हंड्रेड टका पर टन, और जो रोड के माध्यम से इस्तेमाल करेंगे उसका जो टोल वगैरह चार्जेस होगा वो भारत को देना होगा। लेकिन फाइनली यहाँ पर एक और क्वेश्चन आता है, देखो इससे भारत को तो बहुत फायदा होगा ही, लेकिन जियोपॉलिटिक्स के अंदर हमेशा याद रखिएगा कोई भी देश अपने फायदे के लिए कुछ ना कुछ निर्णय लेता है। तो इसमें Bangladesh का क्या फायदा है, मैं आपको दो तीन चीजें बताता हूं। देखो Bangladesh बेसिकली म्यांमार के साथ स्पर्धा में है। जो पास में म्यांमार है, आपको पता है ना कि भारत ने कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट के तहत जो सितवे पोर्ट है म्यांमार में उसको बनाया ताकि हम अपना जो सामान है उसको वहां पर भेजें, फिर वहां से नॉर्थ ईस्ट में ले जाएं म्यांमार होते हुए। तो कहीं ना कहीं यहां पर Bangladesh को लग रहा है कि अगर ऐसे ही चलता रहा तो म्यांमार जो है वो उससे आगे निकल जाएगा। तो ये जो कंपटीशन है म्यांमार और Bangladesh के बीच में, उसकी वजह से कहीं ना कहीं Bangladesh को लगा कि हमें भी अपने पोर्ट्स का जो एक्सेस है वो भारत को देना चाहिए। ठीक है, एक तो ये कारण हो गया। दूसरा यहाँ पर है कि अगर मान लो भारत अगर trade करता है, वहां से अपने सामान जाते हैं, तो इससे जो इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह है, जो connectivity है, उसको एक बहुत बड़ा बूस्ट मिलेगा। तो इससे Bangladesh को फायदा होगा। जो हम पैसे Bangladesh को दे रहे हैं उससे बहुत सारी कमाई होगी Bangladesh को, ये भी Bangladesh को फायदा है। फिर तीसरा यहां पर एक और इंटरेस्टिंग चीज मैं बताता हूं। रिसेंटली क्या हुआ था कि Bangladesh का एक फोर्स है जिसका नाम है RAB, rapid action battalion. Basically ये जो फोर्स है ये बनाया गया था शेख हसीना के द्वारा जब Bangladesh में बहुत सारा क्राइम बढ़ गया था। लेकिन अमेरिका ने यहां पर आरोप लगाया है कि शेख हसीना इसका इस्तेमाल जो मानवाधिकारों का हनन है उसका करने के लिए करती हैं, ऑपोजिशन पार्टी के खिलाफ करती हैं, उनकी जो विरोधी हैं उनको चुप कराने के लिए करती है। तो ये जो रैपिड एक्शन बटालियन है उसके ऊपर अमेरिका ने प्रतिबंध लगा दिया है, सैंक्शन लगा दिया है। तो कहीं ना कहीं Bangladesh चाहता है कि भारत इसके अंदर थोड़ा सा जो है ध्यान दे और अमेरिका से बातचीत करे ताकि ऐसा सैंक्शन इसके ऊपर ना लगे। तो बहुत बहुत सारे आप कारण कह सकते हो। फाइनली कंक्लूजन यही निकलता है कि भारत और Bangladesh ने रिसेंट समय में अगर आप देखोगे तो बहुत सारे निर्णय लिए हैं connectivity को बढ़ाने के लिए, जिसमें एक जो सबसे इंपॉर्टेंट निर्णय था रिसेंटली 1965 का जो वॉर हुआ था पाकिस्तान के साथ, उसके बाद से क्रॉस बॉर्डर रेलवे लिंक जो है वो बंद पड़ा हुआ था, उसको स्टार्ट कराया गया। फिर रिवर राइन जो वाटरवेज है गंगा रिवर के माध्यम से, वहां से गुड्स वगैरह ट्रांसपोर्ट हो सके, वो हमने यहां पर स्टार्ट कराने की कोशिश की। और एक और इंटरेस्टिंग चीज मैं बताता हूं, अभी क्या हो रहा है कि जापान यहां पर Bangladesh में ये जो आप पोर्ट देख रहे हो मतरबारी पोर्ट, ये Chittagong port के चटोग्राम जो पोर्ट है उसके जस्ट नीचे आप देखोगे यहीं पर है मतरबारी पोर्ट, उसको डेवलप करता है, एक डीप सी पोर्ट यहां पर बना रहा है। तो कहीं ना कहीं ये जो एक्सेस हमें मिला है उसकी वजह से फर्दर इसको बल मिलेगा और जो ट्राइलैटरल है इंडिया जापान Bangladesh, उसको एक बूस्ट मिल सकता है। तो यही सारी चीजें थी। आई होप कि आपको इसके बारे में हर एक जो चीज है वो समझ में आ गई होंगी। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कि विच इंडियन स्टेट, मतलब कि भारत और Bangladesh के बीच में जो भी बॉर्डर शेयर होता है उसमें सबसे छोटा बॉर्डर कौन से भारत के राज्य का है? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC या फिर कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।